Welcome दोस्तों to my channel alpha beta stocks. यहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं N. Chandrasekaran, जो कि टाटा ग्रुप के चेयरमैन हैं, उनके बारे में। आप आ, आपको पता होगा इनको आज पद्म भूषण पुरस्कार मिल चुका है, तो उनके बारे में हम थोड़ा जान लेंगे। N. Chandrasekaran एक चेयरमैन है टाटा सन्स के। टाटा सन्स ये जो है वो होल्डिंग कंपनी है ऑल टाटा के, मतलब tata company का, टाटा के जो भी ट्वेंटी टू कंपनीज है उसका, उसको जो मैनेज करता है वो टाटा सन है। तो वो टाटा सन के चेयरमैन है। तो आप उन, उससे अंदाज़ा आ सकता है आपको कि वो कितने मतलब बड़े आदमी हैं। तो उसके हिसाब से अभी टाटा का आपको कितना कंपनी हार्डली हमके बहुत कम पता है, क्योंकि टाटा का टोटल ट्वेंटी टू कंपनीज है। उसमें से अभी हमें कौन सा TCS, बाद में टाटा केमिकल, टाटा पावर या टाटा इलेक्सी या टाटा कंज्यूमर, ये ऐसे हमें एक दस आठ दस मैक्सिमम पता है मैक्सिमम। तो लेकिन उनके टोटल ट्वेंटी टू कंपनीज है और बहुत सारा कंपनी में उनका हिस्सेदारी भी है, दस बारह परसेंट या पंद्रह परसेंट ऐसा बहुत सारा कंपनी में अभी हिस्सा भी ले लिया है उन्होंने। तो और भी कुछ बहुत सारा है वो कि सब ये वो सब ये मैनेज करते हैं। तो इसके हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एन N. Chandrasekaran बहुत ही बड़े आदमी है। तो और उनका एक्चुअली उनका जो बिजनेस का स्टाइल है वो बहुत ही अच्छा और ये बहुत ही ज़बरदस्त लीडर क्वालिटी है। तो हम उनके बारे में आज पता करेंगे या अभी उनका उनके सब पर्सनल चीज़ें यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो हम उनका क्वालिफिकेशन, उनका सब अभी हम एक एक डिस्कस करेंगे और उनका पोजीशन कहाँ कहाँ पे था और उनका क्या क्या इंटरेस्ट है, ये सब हम यहाँ पे पता करेंगे। यहाँ उनका हाइट 173 है, वेट 75 और ये सब है। उनका जो बर्थ डेट है वो टू सेकेंड जून 1963, मतलब उनका एज ऑलमोस्ट फिफ्टी, फिफ्टी फाइव, मतलब एट सेवेंटी थ्री मतलब और फोर इयर्स, मतलब अभी फिफ्टी नाइन हो गया, मतलब अभी फिफ्टी नाइन चल रहा है। तो ये इनका जो बर्थ प्लेस है वो तमिलनाडु का है, तो आप देख सकते हो। Then वो, then उनका जो स्कूल है वो आ, उनका स्कूल जो है तमिल मीडियम में है। तो वो जो उनका जो नेटिव प्लेस है मोहनूर, उनके मतलब उधर ही उनका नेटिव प्लेस है, उधर ही ये स्कूल है, उधर उनका सब सीनियर सेकेंडरी तक सब उधर ही एजुकेशन हुआ है। बाद में उन्होंने उनका qualification B S C M C A है, जो कि उन्होंने national institute of technology Tiruchirappalli और Coimbatore institute of technology Coimbatore से किया है। तो उनका उनके फादर देखते सकते हो श्रीनिवासन, वो जो कि लॉयर थे और फार्मर थे। और और बाद में उन रिलीजन तो हिंदू ही है। हॉबीज़ उनको फोटोग्राफी का शौक है। Then वो म्यूज़िक सुनते हैं और वो रनिंग है, मतलब वो मैराथन भी में भी बहुत भाग चुका भाग चुके हैं। तो हम आगे देखेंगे ये सभी, अभी उनके फेवरेट थिंग्स हम देख लेंगे। उनको जो फेवरेट बिजनेसमैन है वो रतन टाटा है। बाद में फेवरेट स्पोर्ट है क्रिकेट है। Then उनका फेवरेट डेस्टिनेशन लोनावाला है। ये जो लोनावाला आपको पता है पुणे और मुंबई के बीच में है, वो कि उनका फेवरेट डेस्टिनेशन है। Then वो उन वो मैरिड है और उनकी वाइफ का नाम ललिता है और उनको एक सन है, उनका नाम प्रणव है। नाउ उनका सैलरी पैकेज है 22 करोड़, ऑलमोस्ट 22 करोड़। और बाकी के शेयर्स वगैरह बहुत सारा कुछ रहता है इन लोगों को, क्योंकि ये बहुत सारा मिलता है, बड़ा कंपनी का है अब तो दुनिया भर के शेयर्स और उनका डिविडेंड और ये सब बहुत ये ये सिर्फ 22 करोड़ दिखाया है, बट एक्चुअल में वो आपको 50 से भी आगे जाएगा। Then net worth not known, ये तो ये सब उनके बारे में हो गया। तो और कुछ थोड़ा चीज़ बताएंगे जो कि ये जो है वो तमिलनाडु के है और उनका खेती है, उनको 15 एकर्स का लैंड है जिसमें वो बनाना और राइस और शुगर केन बना मतलब उधर लगाते हैं। और ये और उनके और ये जो लीडरशिप है वो चाइल्डहुड से है, मतलब वो जो जब बच्चों की उम्र से ही वो उन, उनके पास मतलब उनमें एक लीडरशिप की क्वालिटीज़ थी, जो कि वो क्ला, क्लास में लीडर थे, बाद में बैडमिंटन के कैप्टन थे। तो बाद में अभी वो TCS के TCS में उन चेयरमैन हो है, बट वो स्टार्ट उसने 1987 से TCS से किया, जो कि एमसीए के बाद उन्हें TCS ज्वाइन किया। तो आप देख सकते हो उसका करियर TCS में स्टार्ट हुआ। Then उन्होंने TCS में काफ़ी अच्छा ग्रोथ किया। आप देख सकते हो उनका सब क्या, मतलब मार्केट कैपिटल कहाँ से कहाँ तक गया है, ये सब यहाँ पे दिखा है, वो सब जा आ, आप देख सकते हैं। Then at the age of 46 he become the youngest Tata group CEO. Then आप देख सकते हो 2009 में at the age of 46 वो टाटा ग्रुप के सीईओ बन चुके हैं। Then, then उन्होंने क्या किया, हाँ वो सब देख के टाटा ग्रुप का 23 यूनिट्स में वो ये किया, कंपनी को स्प्लिट किया। देख सकते हो आप, अगर सब सभी बिजनेस ऐसा मतलब मिक्स है, ये सॉफ्टवेयर का भी मिक्स है, बाद में ये मतलब अपना कम्युनिकेशन जो है मतलब मोबाइल का ये वो वो भी अलग बिजनेस। बाद में ये मतलब एफ एम सी जी जो कि हम फूड्स टाटा साल्ट वगैरह है उसका अलग बिजनेस। बाद में जो एग्रो केमिकल्स बनाते हैं, जो मतलब हम जो खेती के लिए जो एग्रो केमिकल्स यूज़ करते हैं तो उसका अलग, वो जो कि रैलीज इंडिया उनका कंपनी है वो अलग कंपनी। बाद में केमिकल्स में जो कि हम बहुत सारे बनाते हैं केमिकल वो बनाते हैं, मतलब वो टाटा के केमिकल वो सेपरेट किया। बाद में पावर्स का टाटा पावर सेपरेट किया। बाद में जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल और ये मेडिकल इक्विपमेंट का जो सॉफ्टवेयर है वो टाटा इलेक्सी बनाती है उसको सेपरेट। ऐसा बाद में वो जो कम्युनिकेशन है जो कि मतलब वो आ, हम देख आ, टा, मतलब ये जो इंटरनेट कम्युनिकेशन या उसके सिक्योरिटी ये बहुत सारे बिजनेस वो टाटा कम्युनिकेशन वो बाद में टाटा टेली सर्विसेज ऐसे बहुत सारे कंपनीज उसने अलग अलग किया और हर एक का अलग अलग मतलब नाम करके उनका मोटो उन्होंने फिक्स करके उनको उनका ग्रोथ कंटिन्यू किया। तो इसके हिसाब से आप देख सकते हो उनका कितना बिजनेस स्ट्रेटजी और कितना अच्छा सोच है। देन हम आगे का बात करेंगे। Then then he was the chairman of IT industry body National Association of Software Services Companies NASSCOM from 2012 to 2013, मतलब एक साल के लिए वो उसके चेयरमैन नैस्कॉम के चेयरमैन भी थे। Then he has extraordinary memories, मतलब आप देख सकते हो वो फाइव थाउजेंड एम्प्लॉय को उनके नाम से जानते हैं, तो इतना मतलब कितने उनके मतलब मेमोरी में रहता है ये देख सकते हो आप। देन लास्टली उनको नीदरलैंड की एक बिजनेस स्कूल है उसने डॉक्टरेट भी अवार्ड किया है। तो ये दोस्तों ये था उनके बारे में। तो लास्टली हम और दो पॉइंट करेंगे और बाद में उनकी रिगार्डिंग बात करेंगे। तो वो फिफ्थ कॉन्सिक्यूटिव सी सीईओ थे जो कि मतलब जो बेस्ट सीईओ का अवार्ड है उनको फाइव कॉन्सिक्यूटिव ईयर्स में मिला है, जो कि एनुअल आप देख सकते हो यहाँ पे जो annual all Asia executive team rankings में वो वो वोट किए गए हैं। तो इसके हिसाब से भी आपको अंदाज़ा आ सकता है वो कितने बड़े आदमी थे। बाद में वो साइरस मिस्त्री के एग्जिट के बाद वो शायद वो चे हाँ वो चेयरमैन बन चुके हैं इन जनवरी 2017। देन ये he loves to run and participated in marathons. देखो मैंने बताया था क्योंकि इनको मैराथन बहुत अच्छा है और उनको बहुत इंटरेस्ट रहता है मैराथन में, और वो एक्चुअली उसमें पार्ट पार्टिसिपेट किया है जो कि Amsterdam, Boston, Berlin, Mumbai, New York और टोक्यो, यहाँ जहाँ जहाँ भी ये मैराथन हुआ है उसने उसमें पार्टिसिपेट किया है। और ये ही chatty and often end his sentences with word boss. Okay, ये आ, मतलब ये बड़े बॉस है और ही लाइक्स क्रिकेटिंग एंड मतलब उनको क्रिकेट बहुत ही अच्छा मतलब बहुत फेवरेट गेम है उनका और वो बहुत ही मतलब पसंद करते हैं। तो इसके हिसाब से आप उनका अंदाज़ा आ सकते हो। लास्टली मैं उनके tata motors के बारे में भी बताऊंगा और tata motors भी वो ही मैनेज करते हैं, वो कि काफ़ी बड़े इंसान हैं। और tata motors का अभी आपको प्लान पता होगा, अभी इस साल में उसने दस मोटर्स लॉन्च करते हैं, मतलब ऑलमोस्ट करने का टारगेट है उनका। बाद में बहुत सारे उसमें से लॉन्च भी किए हैं। बाद में उसका सीएनजी वेरिएंट, बाद में 2023 में उनका 50,000 इलेक्ट्रिक कार्स आने वाला है। बाद में वो कितना मतलब 2023 में ही वो पूरा कर्ज मुक्त करने वाले हैं कंपनी को, tata motors कंपनी को। तो इसका इनका मतलब टारगेट और उसके हिसाब से वो सब मैनेज करते हैं। इसके हिसाब से आपको अंदाज़ा आएगा वो कितने बड़े इंसान हैं और कितना लीडरशिप क्वालिटी है उनमें। तो मेरा मेरे हिसाब से वो जो अवार्ड दिया गया है वो भी वो काफ़ी काफ़ी मतलब वो उसके मतलब उसके बहुत ही सोच और समझ कर गुड एक बहुत ही अच्छा इंसान को दिया है। यही मेरा कहने का मकसद था दोस्तों। Thank you दोस्तों। तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो, बस मेरा यही मेरा रिक्वेस्ट है और that's it. मैं मेरा वीडियो क्लोज करता हूँ। Thank you.